गर्याबन में भी आज शावन सोंबार के पहली दिप विश्वप्रसित अर्धनारिश्वर भूतिस्वर्नात धाम में जल अविशेक के लिए सुबा से ही भक्तों का ताता लगा हुआ था प्रतिवर्स पढ़ने वाला या श्रिवलिंग पूरे विश्वभर में विख्यात है ऐसे में सावन के इस पावन अशर पर दूसरे राची से भी श्रथालू जल अविशेक के लिए पहुँशने थे पूरा तत्व विद को मानना है कि श्रिवलिंग पर कभी छूरा शत्र के जमिदार हाथी पर चड़कर जल अविशेक किया करते थे अब इसकी उचाई दुगनी से भी जादा हो चुकी है श्रिवलिंग पर एक हलकी सी दरार भी है जिसे कई लोग इसे अर्धन नारिश्वर का स्वरू भी मानते हैं भूतेश्वर महादेव की उचाई विवरण 1952 में प्रकाशित कल्यान तिर्थाक के प्रिष्ट क्रमाग 408 पर मिलता है जहां इसकी उचाई 35 फिट और ब्यास 150 फिट उलेखित है 1978 में इसकी उचाई 40 फिट बताई गई 1987 में 55 फिट और 1994 में फिट से थेरोलाइट मसीन से नाप करने पर 62 फिट और उसका व्यास 290 फिट मिला वहीं वर्तमान में इस सिवलिंग की उचाई 80 फिट बताई जा रही है मंदिर परिसर में छोटे-छोटे मंदिर बना दिये गए है हम लोग दिल्ली से आये हैं और पहली बारी आये हैं बहुत सुना था इस मंदिर के बारे में बट आजाने का मौका मिला और इतने शुद दिन के आज कुमवारे पहला सावन का तो बहुत अच्छा लग रहे हैं अच्छा जैसे इसना विसाल का है कभी और प्यूलिंग देखे थी इतना बड़ा शुवलिंग नहीं देखा सकते हैं इसके बारे मौर कुछ यहां पता चला है हर साल एक इंच करता है तो बहुत मनता है यहां पर आने का और मौका मिला अच्छा लगा और दोबार आना चाहेंगे हां जी बिल्कुल बिल्कुल की जब भी भी रायपूर या चत्रिस गड़ाएंगे तो यहां रोड़ा है और उससे अभी अड़े सभागे के बात है कि वीश्व के सबसे वड़ा सीधिंग हमारे गरिया बंजीले मिस्तित है आज पुरे सभी जगों के लोग सद्धालू लोग गरियवन आते हैं और हम बहुत किस्मत वाले हैं कि हम यहां के निवासी है यहां पर अपना घर परिवार के सारे लोग का अगमन गरियवन हो रहा है कल संड़े के दीन था पूरे परिवार के सभी लोग का फोनी वह फोन तो इस साल सावन में पहले चार सुम मार परती साल आट समय मिल रहा है इस ते अच्छा समय बहुत कम मुई काता है और आज जिसे पहला सुम मार आहत कितना फिर है तो बहुत जादर भीड़ है सुबह सी तानल ताता लग हुआ है भगतों का और जिसे साब से लग रहा है कि यह तो साम होते तक और बढ़ने वाली है